तो काईसर आज हैर सुबह सुबह बहती जादा बड़ी दिक्कत हो चुकी है मैं आज टीवी नहीं चला सकता क्योंकि आज सुबह सुबह सफाई करते करते मैंने अपना जो टीवी का रिमोट था वो स्वेमिंग पूल के अंदर गिरा दिया है आज जो मैं यहाँ पर सफाई करा था मेरे हाथ में टीवी का रिमोट था और वो सीदा जाके पानी में जाके गिर गया तो इसलिए मैं अपनी टीवी नहीं चला सकता इसलिए मैं इन्ने फढाफ़ड सब्रायर टीवी के रिमोट टूडना पड़े का ताकि मेर टीवी चला सकूँ और देख सकूँ Lost and Toss में क्या चल रहा है तो भड़ा फट से पानी के अंदर कूच चाते हैं चलो काईजर भड़ा फट से चलते हैं पानी के अंदर और हमें यहाँ पर रिमोट डूड़ना है यही मेरे टीवी का रिमोट है रुक जाओ, मैंने थोड़ी सी सास रे लेते हैं फिर से अंदर चलते हैं चलो बढ़ाओ बाट से इस रिमोट को उठायते हैं और जल्दी से उपर चलते हैं तुकाईसर हमें पानी में से रिमोट ले तो हैं तुकाईसर आजाने वाले टीवी पे एक बहुती जादा खतरनाग न्यूस इस ने में इतना जादा एक्साइड़ डूस न्यूस को देखने के लिए इस ने में जल्दी से जाके रिमोट लेके आने वालों चलो काईसर फड़ाओ फड़ से रिमोट है रिमोट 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 का है अरे इधर मुझे रिमोट नहीं दिखाए दे रहे अरे ये रहे तुकाईसर मुझे अब टीवी के रिमोट मिल चुक है अंकल फड़ाओ फड़ से रिमोट पेक कर दो ओके बेटा लाओ पचास रुपे तो काई सर अभी मैंने अपना रिमोट खरीद लिये और मैं जाने वारों घर पे आखिरकार में अपनी टीवी चालू कर पाऊंगा सुबह से टीवी नहीं देख पाया था क्योंकि रिमोट हमारा खराब हो चुका था पर अब हम वापिस अप खतरनाक सा मैंशन तो तुमको इन तीन चैलेंज में पार्टिसिपेंट करना होगा सबसे पहला चैलेंज ये खतरनाक रैम चैलेंज दूसरा चैलेंज है हंटिंग का चैलेंज और आखरी चैलेंज है ये खतरनाक सी रैंज जो में इन तीनों चैलेंजिस में जीतेगा उसको मिलेगा यह खतरनाक सा मेंशन विद बहुत ही खतरनाक खतरनाक सूपरकार्ण तो मित्रों अगर चालन्ज में पांट डिसमेंट करना तो आईए इस एड्रेस पांट तो काई सर अभी मैंने न्यूज देख लिए लॉस सेंटोस में होने वाला एक खतरनाक सा चैलेंज और तो इस चैलेंज में थी खतरनाक चैलेंज होने वाले सबसे पहला में बताया था रैम चैलेंज दूसरा था हंटिंग तीसरी थी एक रेस तो काई सर अगर मैं वह तीनोज में जीतता हूं तो मुझे मिल सकता एक नया नया चमचमाता घर और उसके बहुत ही खतरना घार अपने इस वाले घर को अपग्रेड करवाँगा और कैसे वो सारी के सारी गाड़िया भी में मिल जाएगी तो ये बहुत ही जादा खतर ना कोने वाला है पर उससे बहले हमें वो चैलेंज जीतना पड़ेगा तो फड़ावट से चलते हैं उस चैलेंज में पार्टी सिवेट क सब्सा मिल जाने कि चैलेंज चैलेंज में कोई शक्रमा या खंए रमचांगर फिस चैलेंज उस चैलेंज में कोई भी आइख खोंतेंगे जो इसलिए यह कुटा भी आ चुका है चलो चैलेंज को शुरू करते हैं यहां से अपनी गाड़ियों को लेके जाना पड़ेगा फिनिशिंग लाइन पर उसके बीच में बहुत सारे आप्स्टेकल्स आने वाले सब को क्रास करते करते हैं जो भी फिनिशिंग लाइन पर पहुचेगा वो जाएगा अगले चैलेंज पर मतरा शुरू करते हैं अरे सबसे पहले तो मैं ही जाओंगा हट जाओ जाओ मुझे कैसे भी करके यह चैलेंज जीतना है हट जाओ मुझे वह मैंशिंग चाहिए ताकि मैं और मेरी करफ्रेंड हम दो रहाँ पर रहेंगे तो काईजर सबसे पहले बार या चुके स्पार्डर मैन की और वो अपनी काड़ी को फुल स्पीड भागाते वे जा रहा है देखते हैं क्या यह इस रैम को कंप्लीट कर पाएगा या फिर किसी ऑप्स्टिकल में जाके बिढ़ जाएगा और इसने अपनी गाड़ी को चाओ। और काईजर यह कैस पार्डर मैन बहुती जादा स्पीड में नीचे जाना था और स्पार्डर मेन भी दिस्क्वालिपाइब Haag लॉग आघए और यह रही कुट आखा है अएपको धिज लिगगा ऐ इनसे होगा है चԱ्ब प्रहले को गाड़ी जलाते वह नही अमें वहसे सब्सक्रत कर्मी डिवाइब बाए यह गणाने भाग कर दो अपねंने खों कर किसे लगता लगक्र तो गुड़की कुटर इस मीश्चा फिराकल בש मुझे लगता है क्कुट्टा यार हम धानी करनेतेखेस लिगतीन मिल्ग मोसिन किले कोशने connects . मितरो ये कुट्टा बोल रहा है ये चलेंग जीत के रहेगा तो काईजर ये कुट्टा था बहुत जादा कॉन्फिडेंट है देखते क्या ये सही में जीत पाएगा क्योंकि सामने फेनिशिंग लाइन दीरे दीरे दिखना चालू हो चुकी है और ये कुट्टा में बिल्कुर अच्छी तरह अपनी गाड़ी को मगाते पे जा रहा है देखते हैं क्या होने वाला है और ये आखरी जंप यहाँ पर आ चुका है और इस कुट्टे ने अपनी गाड़ी और ये तो सीधा फर्ष्ट प्लेस पे यहाँ पर पहुँच चुका है तो काईजर इस कुट्टे ने ये चैलेंज कंप्लीट कर दिया और ये सीधा फर्ष्ट वाली पोजिशन पर आ चुका है अब तो मैं जाओंगा मेरी बारी आ चुकी है तो काईजर अब ये अजीब से दिखने वाले वैनम की बारी आ चुका है ये तीन-तीन मुंडिया है और अब ये जाने वाले देखते हैं क्या ये उस कुट्टे से अच्छा है वो कुट्टा मेरे सामने कुछ नई है मैं ये चैलेंज आराम से जी जाओंगा तो काईजर ये वैनम पता नहीं क्यों बात ऐसे कर रहा है ये वैनम के बच्चे को तो गाड़ी ने चलाना थी अभी मैं दिखाता हूँ कैसे चलाते हैं गाड़ी और इस चैलेंज को कैसे चीतते हैं ये चैलेंज हल के लिए बहुत ईजी है मेरी बात सुनो जो भी ये वीडियो देख रहा है अगर आप हल को सपोर्ट करना चाहते हो तो फड़ा फट से कमेंट में लेक दो हल खतरनाक और हल के लिए वीडियो को भी लाइक कर दो क्योंकि हल चैनल जीतने वाला है तो कैसर अभी हल की बारी आ चुकी है और इसने ये खतरनाक सी ओफ रोड वाली गाड़ी ले लिए ये गाड़ी कितनी जादा बड़ी है आप देख सेकते हो और ये डायरेक यहाँ पर आ चुका है वेरम वहाँ वहाँ गिड़ चुका था और इसकी गाड़ी उलट उलट होते जारी है क्या ये डिस्कौलिफाय होगा है युद्ध दिस्कौलिफाय मैं यहाँ जब्चाओ मेरी गाड़ी आउट आफ़ कंट्रोल हो रही है हरे बच गया तो कैसर हल्क है ने कैसे भी करके अपनी गाड़ी को कंट्रोल में यहाँ पर ला दिया और भी देखते हैं यह कह तक जाने बारा है हल जाएगा finishing line पर all direct finishing line पर जाएगा उसको रोड पर चाने की जरुवत नहीं है तो काई जरुबियाँ देख सकते हो हल की गाड हाँ पर उड़ते वे जारी ही सीधा finishing line की तरफ देखते हैं क्या यह सही में फिनिशिंग लाइन तक पॉचे का या फिर यह पीच में पर डिस्कॉलिफ होने वाला है और टायर के पीच में से निकलते निकलते यह आ चुका है फिरिशिंग लाइन पर मतलब हल्क ने यह चैलेंज कंप्रीट कर दिया है मैंने तो बोल हल्क और वो खतरनाक सब कुट्ता अब बार यह आरन मैं की देखते क्या यह क्वालिफाइ होगा या फिर यह हारने वाला है अभी तक दो जैने डिस्कॉलिफाइओ हुए वैनम और स्पार्डर मैं दोनों लिए दूसरे के विलन है और दोनों खोदी जाकर पहुच के रहूंगा हट जाओ और यह आरान मैन गुल गूमते गूमते अपनी गाड़ी को लेके जा रहे हैं क्या यह पहुच पाएगा मुझे लगता है मेरी काड़ी नहीं पहुच पाएगी मैं धर से खूदने वाला हूं यह मैं पहुच गया तो काई सर अभी आरन मैन ने यह चैनलेंज कॉम्प्रेट कर दिया है मितरों अब श्रीफ एक ही चना बजा है देखते हैं यह कॉलिफाइग हो गया फिर नहीं मोदी जी आप टेंक्शन मतलों मैं कॉलिफाइग हो के रहूंगा तो क्वाइजर तीन जरों ने कॉलिफाइग कर लिया है आरन मैन हल्क और तो ना ही मैं आरन मैं से खड़ाब ड्राइविंग करता हूं ना ही हल्क से और कुद्टे से था मैं बहुत ही अच्छी ड्राइविंग करता हूं बस आप तेखते रहो यह सब के सब सूपर हिरो इसलिए अपनी गाडियों को खुदा खुदा आगे चले के उड़ा उड़ा पर आ चुके हैं तो जैसे मुझे वो नया मेंशन मिलेगा मैं उसको बेच के अपने घर को अफग्रेट करूंगा बहुत सारे पैसों से और जो गाडिया में मिलेगी वो तो अपने पास ही रखुँगा क्योंकि हैं मुझे खतरना खतरना गाडिया ज़रूर चाहिए तो भी अगले चैलेंज में इस चैलेंज का नाम है हंटिंग चालेंज मित्रा तुमको दो जानवरों को हंटिंग करनी हैं अगर तुम एक दीएर को मारते हो तो तुम्हें मिलेंगे 5 पोईट अगर तुम्हें चैलेंज के एंड में जिसके पास सबसे ज़्यादा पॉइंट होंगे वह यह चैलेंज जीते का चलो शुरू करते हैं सबसे पहले र मिलेंगे अगर मैं शेर मारूँ तो चब दस चबैंट मिलेंगे कर दों को टूड़ते है करें तो मैं ??? मैं चर्ष्फ जो येलो येलो इसे ड़डर मार दिए मेरे दस पर फॉंट हो चूगा तो काईजर अभी आरेम मैंने दोच येह मार दियें और उसके 10 पॉइंट हो चुके हैं आइरन मैं के पास 5 मिनिट का टाइम है देखते हैं इसके कितने पॉइंट होने वाले अभी इसके वा स्रिफ चाड़े चार मिट बचे अभी मुझे यहां पर बहुत सारे शेर दिख रहे मैं शेरों को मारने वाला हूं इनको पता भी निचलेगा यह लो एक को मार दिया पाकी सब को भी नहीं जोड़ूँगा अरे काईजर यह क्या हो गया आरन मैं को तो वह शेर का गया मितरों आरन मैं होता है डिस्कॉलिफाइड अब बारी हलकी अब हलकी बारी आ चुकी है हलक आरन मैं की तरह ड़ता नहीं है हलक सब को मारेगा कोई भी शेर उससे नहीं मार पाएगा हलक किसी को नहीं चुड़ेगा येलो आरे हलक इंसानों को नहीं मार रहा था इसने तो सारे इंसानों को मार दिया हलक सबको मारे गा हलक के सामने जो उई हाई सोडोर दिख रहे इनके अपर हलक लोग भोशार कामvel पिलेंगे सब को मार दिया मुझे कितनय पॉइंट मिलेंगे Гद जेरो पॉइंट को कि मारना था हिरन और शेरो को इस क्लिए हां हुपोर छाओ को sila का लें गसे जिवर को मारना था मैं तुम्लें झोंगा यहां पर तो बहुत सार डृरान है मैं इनकर किसी को नहीं चुटब लो मैं ने यहाँ पे 6 हेरंग को मार दिया मतलम मुझे 30 पॉइंट मिल गए तो स्यल्ड कि यहाँ पर 30 मिल चुके शुर पॉइंट 2015 कर और हल्क से दो दो शेर आ रहे हैं अले बागो बागो एक सकिंड मैं बाग क्यों रहा हूं मैं तो हल्क हूं मुझे किसे डरना नहीं चाहिए यह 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 लो शेर के बच्चो मैंने दो दो शेर भी मार दिये मतलब बीस पॉइंट है को और मिलते हैं मतलब हलका टोटल हो चुका है 50 पॉ मेरी हल्क ने 50 पॉइंट कर लिए देखने मुझे कितने पॉइंट बिलने वाले अगर मुझे जीतना है तो आइरन मैं तो अल्रेडी डिस्कॉलिफा हो चुका है तो अगले चैनल में चाने के लिए मुझे 50 पॉइंट या फिर उससे जादा करने पड़ेंगे चलो फड़ा इस ताहीं पर आचुकी है तो एक फिरन पांच पॉइंट का फड़ावट से गिनते जाओ एक एक मार दिया यह दो और यह तीसरे को मारते तीन और यह चार तो चारे रन मैंने मार दिये मतलब मेरे 20 पॉइंट्स हो चुके और भी फड़ावट से रन डूंटे हैं एक और य तो ठीक है वरना नहीं मिलेगा एक स्गिन यहां पर तो कितने सारे शेर हैं मेरे पास थर्टी पॉइंट्स और यह 40 और यह 50 और यह 60 यह 70 और इनको इमारते हैं 80 90 100 और यह गाईसर पैने 100 पॉइंट अपने कंप्लीट कर लिए यह यहां पर बज गया इसको भी मार देते त 1-2 से पेले कि सारे के सारे शेइन मेरे पर अडाइक करते 박वर लिए चालते मितनों और वहाला ह४ाणा यह 75 स्कूर है 100 अब बारेस कुट्टें की देखते हैं क्या करता है यह तो खुट्टा है यह कौन सा शीर और हिरंड से लड़ने वाला थे देखते हैं क्या करने वाला है मुझे नहीं लगता यह आरन मैं तो पहुच पाएगा यह 30 स्कूर भी नहीं कर पाएगा फुटर भी थोड़ी दर पता चैनी जाएगा कितना स्कूर यह करने वाला है अब ये कौन से गाने गारा है क्या कर रहा है मुझे तो समझ नहीं आ रहा अरे ये क्या हो गया है रे कैसे भाप देख सकते हूं यह कितने सारे लॉयन यहाँ पर आ चुके हैं अब ये कैसे किया और इसने तो गन भी निकान ली है और ये क्या, एक, दो, तीन, चार, पाट, छे, साथ, आट, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चुगदा, पंदरा, सोला, सातर, आटरा, उननिस, बीस, एकिस, बाइस, तेईस इस कुत्ते ने यहाँ पर तेईस लॉयन्स को मार दिया है, मतलब इसके ओगर 230 पॉइंट्स और मेरे कितने कम पॉइंट्स थे, 100 थे और उसके 230 हो चुगे पॉँ, पॉँ, मेरे तो बूला ही था, मैं सबसे खतर नाकू, पॉँ अरे काईस, अरे कुत्ता तो सही में बहुत ही खतर नाके, इसने सबसे ज़्यादा स्कोर कर दिया 230 पॉइंट्स का मित्रो, इस चैलेंज के विनर है, ये अच्छा सा खतर नाक सा कुत्ता, और आरन मैन होता है डिस्कौरिफाई, इसलिए आखरी चैलेंज में तुम तीनों जाने वाले हो, क्या तुम तयार हो मैं बिलकुल त्यार हूँ, पर गैसर, अगले चैलेंज में मुझे इस कुत्ते का ध्यान रगना पड़ेगा, ये सही में बहुत ही जाला का दरनाक है, इसने रैम चैलेंज भी बहुत अच्छी ते रह करा था, और ये हंटिंग चैलेंज भी बहुत अच्छा करा है, पर हमारे साथ और भी बहुत सारे रेसन्स दोड़ेंगे, अगर उन में से कोई जीता, तो ये मैंशन उनका हो जाएगा, चलो रेस को शुरू करते हैं, तो कोई सर अभी यहाँ पर ये रेस टार्ट हो चुकि ये भागो, हल्क हमारे पीछे हैं, और ये बहुत सारे और भी जने जोगी भागर है, जोगी रोजार ये रेस करते हैं, तो इन से मतलब हमें हैं निये, हल्क या फिर कुटा या फिर मैं, अंतीने में से कौन जीते का, वो हमको पता करना है, चलो फड़ा वड़ से तेज तेज स्विमिंग करते हैं, अमें सब से आगे जाना पड़े का, चलो चलो, चलती चलती पुली स्पीड में स्विमिंग करते हैं, मैं पानी के अंधर से तेज स्विमिंग करके यहां पर आगे आ चुका हूं, और मेरे पीचा अभी भी बहुत सारे स्विमर्स आप देख से तो, चलती चलती स्विमिंग करते हैं, सामने अपना चेक पॉइंट है मैं सामने तक रेस करनी है चल्दी चल्दी करते हैं रेस पड़ना फट से टेजब करते हैं ये लोग में ने बहुत ही जादा पास पौचते जा रहे हैं मुझे अपनी स्पीड को तेज करना पड़ेगा चलो चलो मुझे त्यूम तो मुझे बुट से बचाओ मुझे डर लग है तो कैसर अभी हल्की यां तक रोने की आवज़ आ रही है लगता है वो पानी में डूब चुका है वर काइसर हम आलाम से सुविंग कर सकते में दीरे दीरे आदा से सुविंग करें करके जा सकता आगे निकलने वाला हूँ चलो चलो फड़ाफट से चलते हैं मुझे कैसे भी करके इस रेस को जीक ना है ताकी मैं वह में जीत सकूँ वह कुछा मुझे दिखाई नहीं दिरहां पर मैं बहुत ही जादा थक चुका हूँ मुझसे डंग से स्विमिंग भी नी की चारी पर मुझे कुछ तो करना पड़ेगा वो कुटा मेरे क्यादर सही में आगे चला गया यूगि पीछे मुझे कोई दिखनी रहा हल्का मारा डूप चुका है तो वो कुटा ही बचा जोगी आगे निकल चुका है मुझे उधर तक पहुचना पड़ेगा पर कैसे ये बहुत ही स्विमिंग करने वाला हूँ उस कुटे को मुझे कैसे भी करके हराना पड़ेगा और मैं इसको अरा के रहूंगा तो काई सर अगर आप चाहते हूं तो फटा फट से वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्स्राइब कर दो ता कि मैं रेस जल्दी से चीच चाहूं वरना मैं ये रेस हाट जाओंगा कमेंड में लिख दो फ्रैंकलिन रेस जीत जाओ तब ही मैं इस रेस को चीत पहूंगा चल्दी चल्दी लिख दो मुझे लगता है वो कुता अरड़ी फिनिशिंग लाइन पर पहुच गया होगा ऐसा नहीं हो सकता, एक कुते ने मुझे पहले रैम चेलेंज में रहाया, फिर मुझे हंटिंग चेलेंज में रहाया, अब वो मुझे स्विमिंग रेस में रहा देगा, ऐसा नहीं हो सकता, मुझे जीतना पड़ेगा, चल्दी चलो, चल्दी चलो, सामने फिनिशिंग लाइना को चल्दी भागो जल्दी भागो जल्दी भागो तो काई से स्विम्मिंग वाली रिस हमारी कंप्लेट ऊचुकि अब बार हे बाई क्वाली रेस की तुक आव साइकल पर निकल चुकाँ तो कुता मेरे ज़्ट लगाने वाले चलो चलो मुझे कैसे भी करके इस रेस को जीतना पड़ेका और जल्दी बगाओ तुकाई सरा अपनी साइकल को फुलिस विल्म बगा रहो मेरा बोहती जाधा कम बचाए ये कुटा धीरे-दीरे मेरे से पीछे हो तो जा रहा है फड़ावड से भगाते मुझे क आजा कुट्टे तू मेरे से नहीं जीत सकता यह अर्षा मेरे बिल्कुल पीचे भीचे भीचे चलाते हैं वैसे तो मुझे यह भी निमता था कि कुट्टे इतना अच्छे रैम चेलिज में गाड़ी चलाते और हंटिंग भी कर लेते पर यह कुत्ता सब कर सकता है यह नौर मैं जीत के रहा हूंगा काईसर मुझे कैसे भी करके स्रेंस को जीतना मड़े का ऊपर देखो हेलिकॉप्टर भी आ चुका है हमारी रिकॉर्डिंग कर रहा है मैं इसको तेसे नहीं आ सकता है यह पकाल जीच जाएगा मैं इसको नहीं हरा पाऊंगा तो काईसर अभी आप चल जाएगाम पड़े है अजना जाना जाना जाएगाँ Wha। कशते ने में यह सबती थो आप नउप्लाइब इसना है तो काह सरा भी लोन कुत्ते ने मेर संसकता और एसकांगाय कैसे हो सकता है तो व्यक्ते ने मेर से पelson को मैं पाना दोणके पाईस-बिसों नहीं हुजति बहुत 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 ही हो ये कुटा ये रेस जीत चुका है और ये चैलेंज भी वो खतरनाक सा मेंशन इस कुटे का होता है अरे ये कैस हो सकता है ये कुट्टा कैसे जीत गया मैंने इतनी जादा मेनद कर इतनी बड़ी रेस कर किया या इतने सारे चैलेंज कर किया गया और मैं ये चैलेंज हार गया तो काईसर अभी हम इस कुट्टे के ने ने घर पर आ चुके जो कि आज इसने ये चैलेंज में चीता है हाँ हाँ मुझे पता है ये बहुत ही जादा कुछ है तो काईसर आपको पड़ावड़ से गर दिखा जेते हैं सबसे पहले अंदर गुस्त यहाँ पर सारी की सारी गाड़े को कलेक्शन रोल्स रॉइस ये खतरनाक सी बाइक विंटेज कार और ये सूपर कार पता रही क्या क्या है यह पर गाड़ियों में खड़ा है उनके गाराज में भी गाड़े कड़ी है चलो पड़ावड़ से देख यह कोई चैलेंज भी निकर पाएका पर इसने सारे के सारे चैलेंज में मतलब नमबर वन ये कुट्टा है तो ये घर का कुछ और कुछ तो करी लेगा तो कुछ बहुत ही खतरना के यह इसका बातरूम वैसे तो जो बार गार्ण वो इसका बातरूम बनने वाला क्यों कि यह संच आर्ण तक यह कोई चमीशा बढ़े बाड़े बड़े बेडरूम टोनितर बहुत ही बहुत भ्रण के लिय proceeding यह मुचे पता यह यह इन ऊतनी सारी जूलरी पढ़ी है पहली बार को ओर मियूर्गा यह इसकाूपऻ के वह बड़ी आसा किचन और इसका सब जा लिजह सा के गाड़ियों का कलेक्शन सबसे जादा चाहिए मर्सडीज यहां पर खड़िये यह आपर एक और मर्सडीज कड़िये यार हां और चलो मेरे कड़ से बार निकलो यह मेरा गर हम मुझे पता है यह तेरा घर है चलो मैं जा रहा हूं तुमने मुझे भ honour application बाण टिया इसलिए मैं तुमने स canni कोई भी體 ले सकते हो क्या सही में इन में से कोई भी गाड़ी ले सकता हूँ अकोई से भी अरे थैंक यू थैंक यू यह तब भूत ही अच्छा कुते है तो कॉछिसर कौन सी गाड़ी ली जाए यह यलो वाली जरूर जीत करें तो गाइसर अच्छी पर से वित्ता ही अगर आपको आपको अच्छी लिए कर देना चाहिए हो सब्सक्राइब कर देना बता नहीं की वीडियो फटाप अपर से कमेंट करकें बता दो और गाइसर इस्टाम पर डिस्कूर डिस्रिप्शन में बाप जा के जोन फोलो करें और खाइसर हम लेंगे अप्स नहीं पर इसमेरे तब तक के लिए बाए-बाई